दोस्तों, welcome back to my channel. आपका स्वागत है फिर से मेरी चैनल TechnicalVerbs में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक प्रॉपर INSTALLATION का इन्फॉर्मेशन। जब भी आप टाटा स्काई सेट टॉप बॉक्स एंटीना जब भी आप INSTALLATION करवाते हो तो आपको क्या-क्या चीज़ का ध्यान रखना है जिससे कि आगे जाके आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि कहीं कभी कभार क्या होता है कि INSTALLATION के दरमियान कुछ कुछ गलतियाँ रह जाती है जिससे कि आपको आगे जाके प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। जो आपको प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े इसीलिए ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। आपको मैं स्टेप बाय स्टेप समझा दूंगा कि जब भी आपके घर में टाटा स्काई का सेट टॉप बॉक्स इंस्टॉल होता है तो आपको क्या-क्या बात का ध्यान रखना है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर आप मेरी चैनल पर नए नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए गाइज़, मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या चीज़ का आपको ध्यान रखना है INSTALLATION के टाइम पे। मैंने भी टाटा स्काई का सेट टॉप बॉक्स इंस्टॉल करवाया है और उसके बिहाव पे खु-, मेरे खुद के एक्सपीरियंस से मैं बात करूँगा आज की इस वीडियो में। तो गाइज़, जब भी आप टाटा स्काई का न्यू कनेक्शन लेते हो तो आपके घर पे एक INSTALLATION करने वाला एक बंदा आता है 24 आवर्स के अंदर या एक दो दिन के बाद आ ही जाता है। तो पहले तो आपको क्या नोटिस करना है मैं आपको बता देता हूँ। जो भी बंदा आता है उसको आपको नोटिस करना है कि वो एक टाटा स्काई का एम्प्लॉय है या एक लोकल एम्प्लॉय। इसमें आपको फ़र्क दिख जाएगा क्योंकि टाटा स्काई के एम्प्लॉय में परफेक्टली एक ड्रेसअप होता है और आइडेंटिटी कार्ड भी लगा हुआ होता है, जैसे कि आपको लोकल में नहीं दिखेगा। कोई भी लोकल INSTALLATION होगा उस पर कोई भी ड्रेसअप नहीं होगा और उसके बाद खुद का टाटा स्काई का आईडी भी नहीं होगा। अगर शॉप का आईडी हो तो अलग बात है, बट टाटा स्काई का एम्प्लॉय के पास इसका खुद का ड्रेसअप और आईडी होगा और लोकल बंदे के पास कुछ आईडी वगैरह नहीं होगा। तो इस बात को सिर्फ नोटिस करना है, कोई भी ऐसे ऐसे बताना नहीं है, आपको एक नोटिस करके रख देना है। उसके बाद आपको चेक करना है कि क्या-क्या चीज़ वो आपके घर पे इंस्टॉल कर रहा है। जैसे कि मैं पहले आपको बता दूं कि आपके छत पे क्या-क्या इंस्टॉल होगा। तो पहले तो सेट टॉप बॉक्स से स्टार्ट करते हैं। पहले तो आपको एक सेट टॉप बॉक्स का बॉक्स आएगा, उसके बाद एक एल एन बी का बॉक्स आएगा, एक डिश एंटीना आएगा। इसमें डिश एंटीना में एक डिश आएगा और उसके साथ जो उसका सेटअप होता है, जैसे कि डिश को रखने का उसका जो स्टैंड होता है एंटीना का, पाइप वगैरह वो आएगा। और जो पाइप वगैरह को फिट करने के लिए जो स्क्रू है, ग्रिप है, कील है, वो सब चीज़ एक पॉकेट में पैक हो गया आएगा। सब कुछ पैकिंग में आएगा गाइस, किस कोई भी चीज़ अलग से नहीं आएगी, सब कुछ चीज़ एक पैकिंग में ही आएगी। सेट टॉप बॉक्स बॉक्स में पैक होगा, एल एन बी भी बॉक्स में पैक होगा। जो डिश होगा, एक गोल जो डिश आता है वही एक उसमें वही एक खुला आएगा। उसके साथ जो पाइप वगैरह है, कील नट है, वो सब कुछ चीज़ पैकिंग में ही आएगी। तो उस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद थोड़ा सा जो वायर है वो आपको फ्री में मिलता है, वो एक चीज़ वो उसके साथ लेके आएगा। बट आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, वायर है वो ओल्ड नहीं होना चाहिए।
वायर किसी का भी पुराना आपके घर पे नहीं लगना चाहिए, जिससे कि आपको आगे जाके दिक्कत ना हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। भले ही वायर ब्लैक हो या वाइट हो, उसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है, बट वायर पुराना नहीं होना चाहिए। वो एक बड़ा सा जो रील होता है ना, वही लेके आएगा, उसमें से ही वो वायर निकलेगा। तो उस बात को सिर्फ आपको एक बात का ध्यान रखना है। तो चलिए, इतना चीज़ आपको नोटिस अच्छे से कर लेना है। अब वो स्टार्ट कैसे करेगा INSTALLATION का, मैं आपको बताता हूँ। पहले तो वो वायर फिट करेगा, जो वायर केबल होता है वो फिट करेगा। नीचे से लेके ऊपर तक वो पहले वायर बिछाएगा अच्छे से कि कितना मीटर ऊपर जाता है, कितना मीटर नीचे आता है। जितना फ्री मिलता है उतना लगाएगा, बाद में आप कहोगे तो वो ज़्यादातर लगा देगा। तो उस तरीके से वो प्रोसेस होता है। तो मैं आपको पहले वायर का प्रोसेस बता देता हूँ। जो वायर वो फिटिंग करता है गाइस, तो उसमें आपको क्या चीज़ का ध्यान रखना है वो मैं आपको बताऊंगा। जो वायर हो वो कहीं से भी बेंड नहीं होना चाहिए। अगर आप वॉल के अंदर से वायर लेते हो, जैसे कि दीवार के अंदर से पाइप से वायर लेते हो, तो वहाँ पे भी वायर है वो मुड़ना नहीं चाहिए। वो मुड़ेगा कैसे? वो एक पूरा सर्कल घुमा के मुड़ेगा। वैसे अच्छा है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता, बट डायरेक्टली जो वायर मुड़ता है वहाँ पे वायर को प्रॉब्लम आ जाता है और लंबे टाइम के बाद वायर बिगड़ जाता है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। कभी कभार क्या होता है, कुछ कुछ INSTALLATION है ना, कुछ कुछ जो INSTALLATION वाले बंदे होते हैं वो वायर के बीच में गांठ बांध देते हैं। तो आपको खुद से जाके उसे मना करना है कि वायर में प्लीज़ गांठ मत बांधिए या वायर कहीं से भी मुड़ा नहीं होना चाहिए। क्योंकि क्या होता है कि टाटा स्काई के जो भी एम्प्लॉय होते हैं, जो एम्प्लॉय होते हैं उसे सिखाया जाता है सिखाया जाता है कि कैसे टाटा स्काई का जो डिश एंटीना है उसे एक अच्छे से सेटअप करें, जो लोकल को सिखाया नहीं जाता है। तो उस बात का आपको ध्यान रखना है। आपको खुद को बोलना पड़ेगा जब भी टाटा स्काई वाला कोई भी INSTALLATION होगा तो कहीं पे भी वो गलती करता है तो आपको उसे टोकना होगा गाइस। आपको उसे कहना होगा कि यहाँ पे आप सही से करो, तब भी होगा, वरना कहीं पे भी वो ऐसा वैसा फिट करके चला जाएगा। उस बात का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए वायर पे चलते हैं। तो वायर अच्छे से फिटेड होना चाहिए। जब भी दीवार के ऊपर वायर फिटेड हो तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि कहीं पे भी वायर जो है वो नीचे लटकना नहीं चाहिए गाइज। अगर नीचे वायर लटका तो वो परफेक्ट फिट फिटिंग नहीं है, वो एक दीवार से थ्रू ही चिपका होना चाहिए। चिपकाने के लिए एक कील और एक क्लिप आपको प्रोवाइड करते हैं टाटा स्काई वाले उस एक बैग में, तो वो एक पूरे के पूरा यूज़ होना चाहिए। कभी कभार क्या होता है कि कुछ कुछ इंस्टॉलेशन होते हैं लोकल या कोई भी, वो आधा ही क्लिप डालते हैं, बा, बाकी कुछ यूज़ नहीं करते, वो अपने साथ रख के चले जाते हैं। तो ऐसा कुछ इश्यू होता है। मेरे साथ भी ऐसा इश्यू हुआ था। बाद में तो मैंने वो कील सारा कुछ ले लिया था उसके पास से और परफेक्टली इंस्टॉल करवाया था। तो जो आपके साथ ना हो तो उस बात का आपको ध्यान करना है पहले कि आपको वायर फिटेड अच्छे से इंस्टॉल करवाना है। कहीं पे भी वायर है वो लटकना नहीं चाहिए और बेंड नहीं होना चाहिए, कहीं पे भी मुड़ा नहीं होना चाहिए। तो चलिए ये तो हमने समझ लिया कि कैसे वायर का फिटिंग अच्छे से करवाए। बाद में दूसरे में वो एंटीना लगाएगा ऊपर।
वायर का प्रोसेस हो जाने के बाद वो एंटीना INSTALLATION करेगा। जैसे कि एंटीना तो पूरे के पूरा असेंबल है, अलग से ही है, तो उसे पाछा उसे फिर से आपको एज एज ए एंटीना को पूरा कंप्लीट करना पड़ेगा। तो उसमें क्या है कि जो गोल एंटीना है पहले वो कंप्लीट नहीं करेगा, पहले वो पूरा सेटअप करेगा एंटीना का, सारा कुछ स्क्रू वगैरह अच्छे से फिटेड वगैरह कुछ करेगा। तो आपको ऐसे देखना है, उसके सामने ही खड़ा रखना है, खड़ा रहना है, आपको कहीं पे भी उससे अकेला नहीं छोड़ना है। क्योंकि क्या होता है कभी कभार वो ज़्यादा जल्दी में काम कुछ है वो गलती कर देते हैं, तो आपको ये अच्छे से यहाँ वहाँ पे खड़ा रहना है और अच्छे से आपको जो वो काम कर रहा है उसको नोटिस करना है गाइस कि कैसे वो फिटेड वगैरह सारा कुछ स्क्रू सब कुछ ठीक से लगा रहा है या नहीं, ये सब आपको अच्छे से नोटिस करना है और प्रॉपर वे में उसे उसमें स्क्रू सारा चीज़ यूज़ करना है। क्योंकि क्या होता है कि दो स्क्रू के जगह वो एक स्क्रू का ही यूज़ करता है, तो उस बात का आपको ध्यान रखना है। सो गाइज़ ये सब कुछ आपको नोटिस करना है। बाद में जब भी आपके दीवार के ऊपर जो एंटीना वगैरह फिट होता है तो उसमें भी आपको चेक करना है कि सही से वो एंटीना लगा रहा है या नहीं, अच्छे से वो स्क्रू डाल रहा है अंदर या नहीं डाल रहा है, ये सब कुछ चीज़ आपको चेक करना है। सही से स्क्रू फिटेड होने चाहिए, क्योंकि कभी कभार स्क्रू थोड़े से भी ढीले रह गए, थोड़े से भी लूज़ रह गए तो आपका एंटीना है वो गिर सकता है और कभी कभार आंधी तूफान में एंटीना उड़ भी सकता है और आपका नुकसान भी हो सकता है। तो उस बात का आपको ध्यान रखना है। अच्छे से प्रॉपर वे में डिश एंटीना लगना चाहिए आपकी वॉल दीवार के ऊपर या टेरिस के ऊपर या छत के ऊपर, आप अच्छे से उसे आपको एक फिट करवाना है। जब भी वो फिट करते आ, आ, वो जब भी आपका INSTALLATION करेगा तब भी तब भी आपको उसके सामने खड़ा रहना होगा गाइस। ये सब कुछ चीज़ हो जाने के बाद वो वायरिंग फिट करेगा L N B L N B के साथ वायरिंग अटैच करेगा। तो वायर वायर अटैच के पहले वो एल एन बी का नेटवर्क वगैरह सब कुछ सेट कर देगा, वो तो अपने तरीके से सेट कर देगा। उसके बाद वो एंटीना और सेट टॉप बॉक्स के बीच का वायर अटैच करेगा, एल एन बी में वायर डालेगा, बाद में वो जो एंटीना है उसके ऊपर से वायर लेगा। बट आपको एक चीज़ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि एंटीना में वायर का गांठ वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि कुछ कुछ INSTALLATION क्या होते हैं जो आपको एक वायर का ग्रिप मिलता है, प्लास्टिक का वायर का ग्रिप आपको शायद को पता होगा, वो ग्रिप मिलता है वो यूज़ नहीं करते और एंटीना के साथ ही वो जो वायर होता है, केबल होता है, वो बांध के चले जाते हैं और आपको कहते हैं कि इससे क्या होगा कि वायर आपका सेफ रहेगा और एंटीना आपका नहीं गिरेगा। बट ऐसा नहीं होता है। जो वो वायर के ऊपर गांठ बांधते हैं उससे वायर बिगड़ता है, क्योंकि ज़्यादा धूप वायर पे पड़ने के कारण वायर होता है वो मजबूत हो जाता है। बाद में जब भी आप एक दो साल के बाद वो वायर बिगड़ जाता है। इसीलिए टाटा स्काई वाले भी ये खुद बताते हैं कि हम परफेक्टली इंस्टॉल करते हैं, वायर कहीं पे भी बेंड नहीं होना चाहिए, क्योंकि एल एन बी में से भी जो वायर निकलता है उसमें भी थोड़ा मुड़ा के वायर फिट किया जाता है और वायर है ना वो कहीं पे भी मुड़ा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो वायर मेन चीज़ होता है एल एन बी से सेट टॉप बॉक्स के कनेक्ट के बीच में वायर ही मेन चीज़ होता है, वो अच्छे से परफेक्ट होना चाहिए। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है परफेक्टली, क्योंकि क्या होता है जो भी इंस्टॉलेशन होते हैं उसका काम है सिर्फ इंस्टॉल करना और आपके घर में सेट टॉप बॉक्स को ऑन कर देना। बाद में वो क्या होता है, क्या कुछ चीज़ होता है, वो उससे कोई भी उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। बाद में छः महीने के बाद आपका जो है वायर बिगड़े या डिश एंटीना बिगड़े, उससे कोई भी मतलब नहीं होता है। तो उससे आपको ही मतलब रखना होगा, आपको अच्छे से देखना होगा कि वो परफेक्टली वायर वगैरह है, एंटीना है, सेट टॉप बॉक्स है, परफेक्टली इंस्टॉल करे। इसके लिए आपको वहाँ पे खड़ा रहना है, अच्छे से चेक करना है, वेरिफिकेशन करना है, सारा कुछ चीज़ आपको ही करना पड़ेगा। सो गाइज एंटीना लग गया, वायर लग गया, अब आता है सेट टॉप बॉक्स लगाने का बारी। तो लास्ट में लगेगा सेट टॉप बॉक्स। वो सेट टॉप बॉक्स अच्छे से इंस्टॉल करेगा, H D M I cable लगाएगा, पीछे से वो आ, केबल का वायर कनेक्ट करेगा, सब कुछ चीज़ करेगा। बाद में सेट टॉप बॉक्स इंस्टॉल करेगा, INSTALLATION Process होगा। उसके बाद अगर आपने पैसे पे किए होंगे तो वो आपसे कुछ भी पैसा नहीं लेगा, सिर्फ वायर का पैसा लेगा। बट वायर के पैसे भी वो कैश में नहीं लेगा, वो भी रिचार्ज में कटेंगे। वो आपको बात का ध्यान रखना है। कोई भी अगर INSTALLATION आपके पास से वायर केबल का पैसा ऐसे कैश नहीं लेंगे, वो आपको रिचार्ज में से ही कट जाएँगे। वैसा मेरे साथ भी हुआ था, मेरे पास से कैश नहीं लिया था, दो सौ रुपये का एक्स्ट्रा वायर लगा था, उसने बोला कि रिचार्ज में ही कट जाएगा। तो मेरा कुछ रिचार्ज में कटा या नहीं कटा वो मुझे भी पता नहीं, बट मेरे पास से वायर का केस नहीं लिया था, सिर्फ सेट टॉप बॉक्स का ही केस लिया था, बाकी कोई भी चीज़ नहीं लिया था। बेसिक रिचार्ज का ही लिया था, सिर्फ सेट टॉप बॉक्स और बेसिक रिचार्ज का कुछ सत्रह सौ अठारह सौ लेके लिया था, बाद वायर का कोई भी चीज़ नहीं लिया था। तो उस बात का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो ये ए टू जेड मैंने आपको प्रोसेस बता दिया, तब जाके ये कंप्लीट हुआ है पूरा का पूरा प्रोसेस। और इसमें बहुत ज़्यादा आपको चीज़ बात ध्यान रखना है। सो दोस्तों यहाँ पे मेरा ये वीडियो बनाने का एक ही मकसद है, क्योंकि क्या होता है कि कुछ-कुछ घरों में जो INSTALLATION बंदे जो आते हैं वो प्रॉपर वर्क नहीं करते, ऐसे तैसे इंस्टॉल करके चले जाते हैं, बाद में जाके आपको दिक्कत होता है, प्रॉब्लम होता है। इसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि अच्छे से आपको जो DTH कनेक्शन है वो अच्छे से आप लगवाइए। आपने पैसे दिए हैं तो आपके घर पे वो DTH कनेक्शन अच्छे से लगना चाहिए।
तो दोस्तों यही मकसद था मेरा वीडियो बनाने का कि आपके घर में भी एक proper DTH connection Tata Sky का एक इंस्टॉल हो, और ये बात को आपको ध्यान भी रखना है कि क्या क्या चीज़ अच्छे से लगनी चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या घर आपके घर में चीज़ लग रही है और क्या क्या आपके डीटीएच कनेक्शन में चीज़ यूज़ हो रही है और वो प्रॉपर वे में यूज़ हो रही है नहीं हो रही है, इस बात का आपको भी ध्यान रखना है। क्योंकि क्या क्या होता है, कुछ कुछ चीज़ें होती है वो जो भी इंस्टॉले इंस्टॉलेशन के पास रह जाती है और वो ले तो नहीं जाते। मैं ये नहीं कहता, किसी का ब्लेम नहीं करता हूँ कि ये ले जाते हैं वो ले जाते हैं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जहाँ पे एक चीज़ का यूज़ होता है वहाँ पे वो दो चीज़ क्यों यूज़ करें, क्योंकि कंपनी तो कहता है कि दो चीज़ दो चीज़ यूज करो आप, बट वो एक ही चीज़ यूज करते हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, आपको प्रॉपर उसके पास से वो सारा चीज़ें लगवाना है। सो गाइस, वीडियो में मैंने सारा कुछ चीज़ें पूरी की पूरी बोल डाली है, बता डाली है आपको। मेरे साथ जो एक्सपीरियंस था वो मैंने शेयर कर डाला है और कुछ अलग से एक्सपीरियंस लिया था वो भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, दिक्कत है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई कर दूंगा। और वीडियो आपको कैसा लगा है, प्लीज़ अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, तो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे सेफ, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you so much watching my channel, thank you so much.